हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका विशेष सामाजिक विज्ञान लेके आए हैं, जो कक्षा सातवीं के लिए। और जो आपकी ये एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका है, इस एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका को किसके द्वारा बनाया गया है? इस एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका को मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा वर्ष 2023-24 के लिए बनाया गया है। और आज हम आपको सामाजिक विज्ञान का जो भाग तीन है, सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन का अध्याय कौन सा बताएंगे? अध्याय 7। कौन सा अध्याय बताएंगे? अध्याय 7, हमारे आसपास के बाजार। तो इससे संबंधित प्रश्नों को आपको हल करके बताएंगे, समझाएंगे कि इसके प्रश्न क्या हैं। चलिए देखते हैं। हमारा हमारे आसपास के बाजार अध्याय 7, इसका प्रश्न नंबर 1। प्रश्न नंबर 1 क्या कह रहा है? वस्तु के उत्पादन और उपभोक्ता के बीच होने वाले होने वाले लोग होते हैं। वस्तु के उत्पादक और उपभोक्ता के बीच होने वाले लोग होते हैं। तो इसका अ नंबर है दिया है पटवारी, ब नंबर व्यापारी, श नंबर मजदूर और द नंबर शिक्षक। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ब नंबर व्यापारी। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर 2, व्यापारियों की लंबी श्रृंखला का अंतिम व्यक्ति जो वस्तुएं उपभोक्ता को बेचता है। तो इस चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से आपको बताना है। अ नंबर थोक व्यापारी, ब नंबर फुटकर व्यापारी, श नंबर मिल मालिक और द नंबर किसान। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ब नंबर फुटकर व्यापारी। तो यहाँ पे आप लिख देंगे ब नंबर फुटकर व्यापारी। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर 3, साप्ताहिक बाजारों में लगने वाली अधिकतर दुकानों में सम्मिलित नहीं होती। अ नंबर अनाज की दुकानें, ब नंबर सब्जियों की दुकानें, श नंबर मसालों की दुकानें और द नंबर गाड़ियों या वाहनों की दुकानें। तो इसका सही आंसर आ जाएगा द नंबर गाड़ियों या वाहनों की दुकानें। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर 3 कंप्लीट होता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर 4। प्रश्न नंबर 4 में क्या कहा है? साप्ताहिक बाजारों में कच्ची दुकानें क्यों होती हैं? आप उत्तर बताएंगे, साप्ताहिक बाजारों में कच्ची दुकानें इसलिए होती हैं क्योंकि वे दुकानें सप्ताह में एक निश्चित दिन लगती हैं। व्यापारी दिन में दुकान लगाते हैं और शाम को उन्हें समेट लेते हैं, इसलिए साप्ताहिक बाजारों में कच्ची दुकानें होती हैं। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर 4 का उत्तर कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर 5, उधार से सामान देने का क्या आशय है? प्रश्न नंबर 5 क्या कह रहा है? उधार से सामान देने का क्या आशय है? तो आप इसका उत्तर बताएंगे। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। उधार से सामान लेने का आशय है कि सामान्यतः दुकानदार और खरीदार एक दूसरे से परिचित होते हैं। दुकानदार खरीदार को सामान उधार देकर भुगतान बाद में करने की सुविधा देते हैं। तो इस प्रकार आप प्रश्न नंबर 5 का उत्तर लिख सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका इसका प्रश्न नंबर 6। प्रश्न नंबर 6 क्या कह रहा है? व्यापारी किन्हें कहा जाता है? उत्तर देखिए इसका प्रश्न क्या आता है, व्यापारी किन्हें कहा जाता है? उत्तर होगा वे लोग जो वस्तुओं, वस्तु के उत्पादक और वस्तु के उपभोक्ता के बीच में होते हैं उन्हें व्यापारी कहा जाता है। इस प्रकार आप प्रश्न नंबर छः का उत्तर लिख सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर सात, ऐसे कोई दो लाभ बताइए जो मोहल्ले की दुकान से मिलते हैं परंतु साप्ताहिक बाजार में नहीं मिलते। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। इसका उत्तर क्या है? इसका उत्तर है नंबर एक, मोहल्ले की दुकान वाले लोग स्थायी दुकान होने के कारण परिचित होते हैं, जिससे कि वे हमें सामान उधार भी देते हैं, जबकि साप्ताहिक बाजार में ऐसा नहीं होता। ये आपका एक प्रश्न नंबर एक हो गया लाभ। नंबर दूसरा लाभ क्या है? मोहल्ले की दुकान घर से निकट होती है, जबकि साप्ताहिक बाजार थोड़े दूर होते हैं। इस प्रकार इसके दो लाभ आपको बता दिए। आपका प्रश्न नंबर सात कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर आठ, थोक व्यापारी तथा खुदरा व्यापारी में अंतर बताइए। प्रश्न क्या है? थोक व्यापारी और खुदरा व्यापारी में अंतर बताइए। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। थोक व्यापारी बड़ी मात्रा में वस्तु खरीदता है, जबकि खुदरा व्यापारी थोक व्यापारी से कम मात्रा में वस्तु खरीदता है। ये इसका अंतर हो गया। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ। चलिए प्रश्न नंबर नौ क्या कह रहा है? साप्ताहिक बाजारों में खरीदारों के पास मोल तोल करने का अवसर क्यों होता है? तो इसका उत्तर देखते हैं। चलिए उत्तर क्या है? यदि एक दुकानदार किसी वस्तु के लिए अधिक कीमत मांगता है तो लोगों के पास यह विकल्प होता है कि वे दूसरी दुकानों पर वही सामान देख ले जहां उन्हें कम कीमत पर मिल जाए। इसलिए साप्ताहिक बाजारों में खरीदारों के पास मोल तोल करने का अवसर होता है। इस प्रकार बच्चों आपका प्रश्न नंबर नौ का उत्तर कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर दस। प्रश्न नंबर दस क्या कह रहा है? किसी एक उदाहरण से समझाइए कि खरीदना बेचना बाजार के अलावा अन्य स्थानों में भी हो सकता है। चलिए उत्तर देखते हैं। खरीदना बेचना बाजार के अलावा अन्य स्थानों से भी हो सकता है, जैसे आजकल अलग-अलग जगहों पर तरह-तरह के बाजार हैं और सभी प्रकार की वस्तुएं वहां पर प्राप्त हो जाती हैं। वर्तमान में तरह-तरह के सामान के लिए फ़ोन, इंटरनेट पर आर्डर दे दिए जाते हैं और सामान आपके घर तक पहुंचा दिया जाता है। तो इस प्रकार से आप प्रश्न नंबर दस का उत्तर लिखेंगे। इसके बाद प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कह रहा है? साप्ताहिक बाजारों से सामान खरीदना शॉपिंग कॉम्प्लेक्स या मॉल की अपेक्षा सस्ता क्यों होता है? उत्तर देखिए इसका। साप्ताहिक बाजारों से सामान खरीदना शॉपिंग कॉम्प्लेक्स या मॉल की अपेक्षा सस्ता होता है, क्योंकि साप्ताहिक बाजारों में सामान्य खर्च पर दुकानें लगती हैं, जिससे हमें वस्तुएं कम कीमत पर मिल जाती हैं, जबकि शॉपिंग मॉल में बहुमंजिला वातानुकूलित यानी कि एसी वाला दुकानें होने के कारण खर्च अधिक होता है, जिससे जिससे हम यहाँ में जिससे यहाँ वस्तुएं महंगी मिलती हैं, जिससे यहाँ पे वस्तुएं कैसी होती हैं, यहाँ पे महंगी मिलती हैं। तो यहाँ पे लिख देंगे जिससे यहाँ पे वस्तुएं महंगी मिलती हैं। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर ग्यारह का उत्तर कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर बारह, इंटरनेट से सामान खरीदना कैसे होता है? ऑनलाइन खरीदारी कैसे होती है, इसके मुख्य चरण बताइए। वर्तमान में लोग इंटरनेट के जरिए घर से बाहर कदम रखे बिना ही बाजार में प्रवेश कर लेते हैं। वे अपने क्रेडिट कार्ड से ऑनलाइन खरीदारी कर लेते हैं। ऑनलाइन खरीदारी के लिए सर्वप्रथम इंटरनेट पर उस वस्तु को खोजकर उसकी दी हुई कीमत को अदा करके उस वस्तु को घर बैठे प्राप्त किया जा सकता है। इस प्रकार से बच्चों आपका प्रश्न नंबर बारह का उत्तर भी कंप्लीट होता है। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर तेरह, क्या कह रहा है? नीचे दी गई शब्द श्रृंखला को समझाइए। देखिए शब्द श्रृंखला है फैक्ट्री या खेत, थोक व्यापारी, खुदरा व्यापारी और उपभोक्ता। नंबर एक, फैक्ट्री खेत, फैक्ट्री या खेत से वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है। नंबर दो, नंबर दो में क्या है? थोक व्यापारी, जो फैक्ट्री या खेत से बड़ी मात्रा में वस्तुओं को खरीदते हैं उन्हें थोक व्यापारी कहते हैं। खुद खुदरा व्यापारी, जो थोक व्यापारी के पास से कम मात्रा में वस्तुओं को खरीदते हैं वे खुदरा व्यापारी होते हैं। और नंबर चार, उपभोक्ता, उपभोक्ता जो वस्तुएं खरीद खुदरा व्यापारी से उपभोक्ता को मिलती है वह उपभोक्ता कहलाता है। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर तेरह का उत्तर भी कंप्लीट होता है। इस प्रश्न के बाद नेक्स्ट प्रश्न आपका नहीं है, यहाँ पे आपका ये अध्याय समाप्त होता है। आपका अध्याय कौन सा अध्याय था? ये आपका अध्याय सात। अध्याय सात में क्या दिया हुआ है देख सकते हैं आप। अध्याय सात में क्या था, क्या है आपका अध्याय सात? हमारे आसपास के बाजार। बच्चों हमने जो आपका अध्याय सात हमारे आसपास के बाजार के जो प्रश्नों के उत्तर बताए, यदि वो आपको अच्छे लगे हों तो आप हमारे चैनल ideal Dev classes को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर।